नमस्ते दोस्तों, आज हम रूबू हो रहे हैं पर्देश कारी समिती बाजपार राजस्तान, जो नौका की आम जनके बहुत प्रिये विशेश कर यूआउं के लिए, जिनका नाम है वियारी लाजी बिस्नी, जो नौका होस्पिटर मुद्दा चल रहा है, उसके विशे में हम कुछ बात करेंगी और कुछ इनके वक्तिगत जनता के पड़ती हॉस्पिटर के पड़ती क्या विच्छा रखेंगी, यह भी हम देखते हैं आज, सर्, हॉस्पिटर की एवेस्ता पहले के जो वीडियो बने, मैं आम नागरिक के जागुक होने के नाते, आम जनता की काम कर रहे हैं, इसके लिए आपको दन्यवाद, लेकिन होस्पिटल में जानते का आप अविववस्ता की बात कर रहे हैं, आविववस्ता का आलम जो पिछले चार बर्स पहले था, उसमें बहुत सुदार इन चार बर्सों में हुआ है, इसलिए अस्पताल में निरंतर कास पताल में विछले चार सालों में हुए हैं, सर मैं यह कह रहा हूं, डिलोरी की टैम में जो में वीडियों बनाया था, उसमें चार बज़े से लेके रात की दस बस तक इग्रिवरी पैसें इज़ार करा था, डॉक्टर की लेडिज, तब दिलोरी की बात कर रहे हो, डाक् गयनेकोर्गमोर्णोरोजिस्ट की उपस्तिती है, सिर्फ GALL अस्पटाल जो PVM ऑस्पटाल है, नौर्थ हिंडिया का सबसे बड़ा है, सरकारी ऑस्पट उसमें गयनेकोर्गमोर्णोरोजिस्ट है, उसके बाद में 13 CACC해bii 약ोर्गमे, 13 मैं से एक मात्य नोख है, जहां Pin सरकारी समताल के सिस्टम को खतम किया गया था सोती समझी रन निती के तैथ तब के जनपर्दी मिदों द्वारा उसमें सुधार करते हुए अब इस्तितियां बिल्कुल उलट है आज नोका में सायत परती दिन निश्टी तोर पे 10 से ज़्यादा डिलेवरी परती दिन होती है सिर्फ जाते हैं यह इस्तिति अज कि नोखाई के फेलिक बोल रहे है तो वह क्या गलत कह रहे हैं। तो उनको नोखा की पब्लिक से मेरा निवेदन है कि आप पहले की चार साल पहले की आज की कम्पेरिटिव इस्टडी नोखा शेपतालगी कीजिए और आप भी जागरू कर रहे हैं लोगों को बहुत एहम विशे पर जागरू कर रहे हैं आपका दन्यवाद है तो आप पूरे क्वाटिटेटिव डाटा लेके और पहले की राज राज की इस्थिकी बात कीजिए तो जनता को अवेर करिए कभी पहले क्या था राज क्या इस्थिति यह तो ऑपनी रसीप कार्ट है और छो डॉक्त लेट आते था गोण यह उसकी विए बंदो बस्तिया है यह भी एक पतिनी नहीं हो लेकिन मैं एक सतारुट पार्टी कारी करता हूं ज्यादा बड़ी इसे तो मेरी नहीं है लेकिन जो भी मेरी इसे उससे बढ़के मैं इस स्योस्ता को फुदारने में लगावाँ और नोखा में जो आप उपस्तित की बात करें कि डॉक्टर सवा नोव बज़े नहीं है या तो चुट्टी पर और वहां चुट्टी नहीं होते हुए उसकी प्रजेंट बोल रही है और वह आजिर नहीं है ऐसा कोई मामला है तो तुरंत बड़े अधिकारियों के संग्यान में हम लाएंगे ऐसे को शिकाहित अपलाई स्वागत आप पर लिखिप में और प्रजेंट बहुत जाता है तो तो टांसर क्यों नहीं हो पाता पर मानित यहां पर बिलकुल ऐसा है पहली पर पहली बागत तो आपको प्रटिकुलर केस की बात करें तो अपने उस पर आएंगे लेकिन डॉक्टरों के ट्रंसपर की तो बात छोड़िये हम तो उस बीद बा ग्रामी रूण चेतर में आना ही पसंद नहीं करते हैं क्योंकि डाक्टरों कमी है और राज्य सरकार ने इस वसंद्राजी की सरकार ने इस बार इस गंबीर विशे पे बहुत बड़ा काम किया है कि पांस साथ नए मेडिकल कोलेज की गोश्णा की है और उनमें से पांस को हम जाने वाले समय में डाक्टरों की कमी पूरी होगी निश्ची तोर पे इस वेवस्ता को सुदारने में मदद मिलेगी क्या सर घुश्णा बढ़ा रहें कि जो मांगे जो एक बेट पर दो डिलर्यों के सोर है उनके बारे माप क्या क्या हो देखो ऑस्पिटल पहले अपना सो याँ है और डाक्टर जो यहां से बार गया है जैसे डाक्टर गंशाम सवामी अपड़ा इंचासते जूर में जून में कनिस्ट मिशे सग्या है मेडिसिन तो आज वो पूस्ट खाली है तो डाक्टर गंशाम स्वामी का जो चुनाओ ट्रांसवर कर दिया गया था अजमिर आम उसको वापस प्रियास करते हैं कि डॉक्तर सौमी को वापस नो खला है तो मेडिसीन का एक जो डॉक्तर वेकेंट सल्री वह कम फूरी हो और ऐसे जहां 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 जूनिर स्पेसलिस्ट अपने के नहीं है तो वहां हमने कोशीज किये हैं कि ऐसे मेडिकल ओफिसर को यहां कर रखा है ताकि अगर कई करेंश्ट विशे सकेंगे नहीं है जूनियर स्पेसलिस्ट किसी सब्जेक्ट का नहीं है तो वह उसक्तव कमी को पूरा कर सके जैसे अपने पास अभी एनस्टीश्या का जो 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 बिएक लैमो है डाक्टर मिड़ा वह एस पर काम कर रहा है अब नोखा ये 210 गाउं की और श्पीटल के बीच में और 5 लाखी पब्लिक है प्लस सिर्बालाज जो पास के गाउं से दूसरे जो नोखा तैसिर के अंदर नहीं है फिर भी आते हैं और यहां आप क्या मानते हो छे लाखी पब्लिक के बीच में यह और स्टिटल कंप्रिट है देखो कोई भी व्योस्ता है अपने आप में परिपूर नहीं होती लेकिन सब लोगों का यह परियास होना चाहिए कि अपने उस दिसा में जितना एफर्ट्स कर सकता हुटा करना चाहिए इस CSC में आज की तारीक में आप बढ़री है उनकी चेकी सब्सक्राइब उस हिसाफ सब्सक्राइब जो पीछे चार साल पांच साल पहले चार सो के लगभग था मतलब आउट्डोर डबल हो गया है तो कुछ नकुछ यहां सुविदा हैं बड़ी है कुछ डॉक्टर व्योस्ता हैं तब ही तो इतने डबल संचा में आउट्डोर में पेसेंट आने उनको ट्री ने जिए सेश्टाइब गञेखराइब भी ते म्याली क्विंगत हैं परिफेव पिल्कुल है ठेला ओस्पितल में तो इस तर घुसमें कएले पेला आज्वेकियों जी इस धिर चैसले में पहले हैं सब्थेव शेक्ट देल निздर मोहिए और इन सब को उपरेटोर सैंखे तो यह सारे एक्पेंट विकाने रजीले की किसी दूसरी सियसी में नहीं है आपके नोखा में है और इसमें सरकार ने मदद किये और दो मसीनों में दान दाताओं ने भी मदद किये जैसे डिजिल एक्सरे मसीन में बामा साकुल दरिया परिवार नर्सिजी बमर जी ने पुनम है नोख हमें एक महतर शीयसी में कहीं है दूसरे जेगब्रेड़ पर नहीं चाल लिए बंद है चाल लोगा जालो है सर मैंने यह होश्पिटर के सम्मेद हर जन्द परतिनिती के पास मेंने रिप्लेष्ट किये और कुछ को मैंने अपील भी किये जाके आपने देखा है आम लेकिन मेरे साथ को खड़ा होके तयार क्यों नहीं है इस संब्सक्राइब देखिए हम आपका इस बात के लिए धन्यवाद किया है कि आप इस चीज को बहुत महत्पून भी से इस पर जनता को जागरू कर रहे हैं जनता को अवे रोना भी चाहिए और इस विसे पर आप से म करता हूँ कि अस्पताल की वर्तमान एक्यूपमेंट की स्थितियां क्या है वर्तमान डॉक्टरों के प्लेस्मेंट की स्थितियां क्या है नर्सिंग स्टाप के प्लेस्मेंट की स्थितियां क्या है वह पीछे की कंपेटर इस्टेटी भी आपकर पब्लिक डॉमेंड में ल पास एंट का डॉक्टर नहीं हमारे पास तो इन तीनों श्थितियों पर हम कोशिज कर रहे हैं कि जैसे भी संभा वो हम डॉक्टर लाने कोशिज कर रहा हूं तुमकि मुझे आम पब्लिक के सामें सत्ति ला रहा हूं मैं कनेलाज जी के पास गया आसके बटर कुब और के नेम और उनको तो कनेलाल जी को तो पहले जिम्मेदार ही दी की थी जन्ता द्वारास वो विदाएक थे संसेद्य सजीव थे और असोग जी के लोगत की कॉंग्रेस सरकार उनके कंदों पर चल रही थी वो चाहते तो इस होस्पिटल का इतना बड़ा काया कलप कर सकते थे कि जिस साधन करने के लिए इस हेस्पिटाल की व्योश्ताऑ को खत्म किया गया और आज मैं आपका के जम्र दिया पहले जान डिलीवरी किसेंश से जजज़ादा की संक्या में रिफर हुआ करते थे आज तिन सबसेंथा संक्या में पर्लमन頬 डिलीवरी केसें अर पहले सोज़ सो आज सिर्फ complicated cases जो सो या सो मुश्किल से होंगे वह भी का नेरे फर्गिया जाते हैं 300 से ज़्यादा यां डिलेवरिया होती है आप अंदाजा लगाईए एक डिलेवरी के से अगर प्राइवेट होस्पिटल में जाता है तो आम आदमी का 30-40,000 का नुक्सान होता है और तीसरी कोई जैसे कोई दवाई बाई दवे या नहीं है तो उसमें C.S.C. in charge को हमने परमिशन दिलवाई है कि वह अपने इस तरह पर उसको खरीच सकता है यह उसको परमिशन दिलवाई है और फिर भी कुछ पैसें बाहर से लेक्या आ रहे हैं फिर भी बाहर से आपको दिखाया है आपने जिनों नहीं को दिया था बयान उन सभी सभी करूंगा एक बागो जो लिखित मापके पास पूर को मेरे पास लेका है यह मैं आपको यहां से बुचारिस कहलेंगे सार जुअब मैं एकर हो हूं जो आपने बहुला जन परती अपनी मर्थ जो नहीं जन परती नों गेंदीशों सीदा केह रहूं गए हिसा ऐ्रेट्शन Elijah करके अंधर आम परे सुखने को किसतरबी मीश्राओ टेना छी चेदिया को जनता जना जनाड दन फ्रेंग संब्स between वसंद्राजी ने एक सिस्टम सुरूगी रहा संपर्ग पॉर्टल का उसका तुरंत समाधान के लिए पूरी सरकारी मशीनरी एक्टिवेट होती है और उसका उत्ति समाधान करती है और फिर उसका सैटिस्फेक्शन भी बकाईदा सरकारदवरा पूछा जाता है कि आपकी ये समश्चा थी इसका ये समधान किया गए है क्या आप संवश्चाग के संबादान से संतुष्ठ हैं ये तका तक शिस्टम सरकार ने किया है जहीं पहली वार आने पिछले सालों में किसी सरका़र दोरा किया गया सिस्टम अनूठा है जो ड्र उस दिन डूटी पे है लीव पे नहीं है और उसकी डूटी बोल रही है उस डूटी और मैं आठ से बार पांच से साथ अगर वो गर पे फीज ले रहा है तो आप कैमरे के साथ यह वीडियो बना के लाएए ऐसे डाक्टर की सरकार में कता ही जरूरत नहीं है उसको घर बेजेंगे क्या आम आदमी को अधिकार है वो वीडियो बनाने का आज कल आम आदमी ही तुरंत वीडियो बनाता है सोचल मीडिया का इतना बड़ा जमाना है सब तरह के वीडियो तुरंत बनता है सब्सक्राइब कर लिया है उसमें अगर कोई डॉक्टर लेट आता है तो मैं कली इस बात को सीमेचों को बात करूंगा कि वही आप आठ वजे आपका सिस्टम चेक करिए आठ से सवाठ के बीच में आपके सारा इस्टाप बायोमेट्रिक सिस्टम पर आता है और नहीं आता है उसके किस-किस के थम में प्रेशन आते हैं वह सारी चीज़े में कली डॉक्ट सियमेच से बात करके चेक कर रहा हुए अब नागरी के क्या क्या करते होता है जो सरकारी डिपार्मेंट में वह वाद उठा सकता है आम्र नागरी के इस देश को सुधर बनाने के लिए इस देश की प्रदेश की गवस्ताओं को सुधारने के लिए आम आदमी का बहुत बड़ा दाइत्व है ने प्रविखंद करना सिससी किस्ते हैं नुकि जनताओं करना की जनता से आवान इवेदन करना करणा ओंगा कि जैसा भी मेरे पास समर्थ्य है जैसा भी आपका असने राशिरवाद है आपकी हर तकलीव में दुख में मैं पूरी मेरी इक समता के साथ हाजीर हूं सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट की न्यूस सबसे पहले देखने के लिए